राम को लेकर जो भावनाय है वो हर जगा से वैक्ट हो रही है ऐसे में राजनेता भी पीछे नहीं है ताजधानी रायपूर में भी राजनेताओं से जब बात की गई तो उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया दी लेकिन साथ चतिसगड के विगज राजनेता ब्रजमोहन अगरव हम सब सभाग्य साली है हम सब किस्मत वाले हैं हम सब को राम जी के आसिरवाद है कि जो प्रभू राम की प्रान प्रतिष्ठा देखने का हमको सबको औसर मिला है प्रभू राम आये हैं हम सब के भाग्य और भारत के भाग्य को चमकाएंगे और भारत विस्व गुरू मैं इस औसर देने के लिए देश के प्रधान मंत्री जी को बहुत बहुत बधाई और सुपकामनाय देता हूं कि उनके निट्षित्टों में भारत में राम राजी की तरफ भारत बढ़ रहा है और राम राजी फिर से आएगा देश में दिवाली बन रही है च्छतिसगर में भव्य तयारी की गई है एक डाक टिकण भी आप लोग आज में मोचन करने जा रहे हैं क्या तयारी उसको लें करते हैं कि देखे प्रभू-राम तो सब के हैं जन-जन के हैं मनमन के हैं कंड कंड में प्रभू-राम एं और यह जो सब कुछ हो रहा है यह प्रभू-राम की क्षापा रहा है और राम जी के चाहने पर ही हो रहा है उन्होंने 500 सालों तक एक कफड़ी तियंट में ठंड में गर्मी में बर्साइट में उसको सहन किया तो प्रभु राम जो हैं उस्ति चेह रहां कि भी है प्रभु राम निसाध आने वाले दिनों में किस तरह के आयोजन जो है होने वाले हैं अभी आज पूरे चतिस गड़ में पांच हजार भजन मनलिया भजन कर रही है पांच सो से ज़्यादा इस्थानों तक में आज भव उस्तों मनाया जा रहा है संस्कृति मंद्री ब्रिज मोहन अकबाल जिनका साथ तरह पर कहना है कि आज जो प्रांथ प्रजिस्टर आयोद्या में भगमान राम की हुई है वो एतिहासिक अपल है साथ ही उन्होंने कहा कि 36 गड़ पर जो राम गमन बन पर प्रोजेक्ट है उसको जो है पूरा किया जाए कैमरा मनिकराम के साथ स्वातन गोर्खेडे आनस न्यूज राइपुर्ण